प्रश्न है, टाटा स्टील कंपनी की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1905 ईस्वी में जमशेदपुर में इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत में पहली सूती कपड़ा मिल की स्थापना कब और कहाँ हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ चौवन ईस्वी में और इसकी स्थापना हुई थी मुंबई में। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको निश्चित रूप से याद कर लेने हैं। पुर्तगाली सबसे पहले कहाँ पहुँचे थे? तो इसका आंसर हो जाएगा कालीकट बंदरगाह। अगला प्रश्न है, जामदानी क्या है? तो जामदानी क्या है? यह एक प्रकार का रेशमी साड़ी है। केलिको अधिनियम किससे संबंधित था? तो केलिको अधिनियम जो है सूती कपड़े छींट से संबंधित था। अगला प्रश्न है, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंग्लैंड में। अठारहवीं शताब्दी में भारत में बुनाई का प्रमुख केंद्र कहाँ था? तो ये हो जाएगा बंगाल प्रांत में। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो निश्चित रूप से आप इन्हें याद कर लें। सूरत बंदरगाह भारत के किस तट पर स्थित था? तो ये हो जाएगा सूरत बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर स्थित था, यानी गुजरात में। किस विद्रोह को सिपाही विद्रोह भी कहा जाता है? तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसको सिपाही विद्रोह के नाम से जाना जाता है। नाना साहब कौन थे? नाना साहब पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे, यानी जिसको गोद लिया था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो इसका जो तात्कालिक कारण था वो था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का तात्कालिक कारण चर्बी वाले कारतूस थे जो इनफील्ड नामक राइफल में भरने से मुंह से खोलने पड़ते थे, तो यही उसका तात्कालिक कारण था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड लॉर्ड कैनिंग। तो आप इसको नोट कर सकते हैं और इसको याद कर सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है परीक्षा के दृष्टिकोण से। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। भारतीय सैनिक कहाँ जाना धर्म के विरुद्ध समझते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा समुद्र के पार जाना धर्म के विरुद्ध समझते थे। विलय या हड़प नीति किसके द्वारा अपनाई गई? तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा विलय या हड़प नीति अपनाई गई। लॉर्ड डलहौजी द्वारा राज्य हड़प की नीति के आधार पर राज्य विलय का सही क्रम क्या था? तो ये हो जाएगा सतारा, संबलपुर, नागपुर और अवध। इसमें हम काफ़ी प्रश्न को देखने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें।
चुटुपालू घाटी में झारखंड के किन स्वतंत्रता सेनानियों को फांसी दी गई थी? तो ये हो जाएगा और माझी क्षेत्र में टिकैत उमराव सिंह तथा शेख भिखारी को 8 जनवरी अठारह सौ अंठावन ईस्वी को चुट्टूपालू घाटी में एक पेड़ से लटकाकर फांसी दी गई थी। अगर बात करेंगे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो ये हो जाएगा बंगाल के बैरकपुर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्रोहियों ने किसे भारत का सम्राट घोषित कर दिया? तो ये हो जाएगा बहादुर शाह द्वितीय को। ठाकुर विश्वनाथ सहदेव को फांसी दी कब दी गई थी? 16 अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को। इसको आपको कॉपी में नोट कर लेना है और इसको पढ़ना है, या आप कई बार वीडियो को भी देख सकते हैं। बाबू कुंवर सिंह किस राज्य से संबंधित थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बिहार से। मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र कौन थे? तो ये हो जाएंगे नाना साहब। तात्या टोपे किनके सेनापति थे? तो नाना साहब के। चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। नीलांबर पीताम्बर कहाँ के दो महान स्वतंत्रता सेनानी थे? तो हो जाएंगे पलामू झारखंड के। सती प्रथा, प्रथा को दूर करने का श्रेय किसे मिला? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक को मिला था। विधवा पुनर्विवाह के लिए किसे, किसने काफी मेहनत की? तो ये हो जाएगा ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने। किसे आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। महाराष्ट्र के प्रसिद्ध समाज सुधारक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ज्योतिबा राव फूले। पहली बार दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली महिला कौन थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रजिया सुल्तान। हरविलास शारदा के प्रयास से बना शारदा कानून किससे संबंधित था? लड़के लड़कियों की शादी के लिए न्यूनतम उम्र से। भोपाल की बेगम उन्हें लड़कियों की शिक्षा के लिए कहाँ विद्यालय खोले? तो अलीगढ़ में। सती प्रथा का प्रमाण किस अभिलेख से मिलता है? तो इसका हो जाएगा भानुगुप्त के एरन अभिलेख से। भारतीय महिलाओं का विश्वविद्यालय में प्रवेश कौन से दशक में हुआ? तो 1880 ईस्वी में। अब चलते हैं आगे। नारायण गुरु किस क्षेत्र में सक्रिय थे? सामाजिक एवं धार्मिक सुधार। किसने स्वामी विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का अध्यापक आध्यात्मिक पिता कहा है? तो सुभाष चंद्र बोस ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद ने। ज्योतिबा राव फूले किस संस्था की स्थापना की? ये हो जाएगा सत्य शोधक समाज। यंग बंगाल आंदोलन किसने शुरू किया? हेनरी डिरोजियो ने।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर किस जाति के थे? इसका हो जाएगा महार जाति के। गुलामगिरी पुस्तक किसने लिखी? ज्योतिबा फुले ने। स्वामी विवेकानंद विश्व धर्म सम्मेलन को कहाँ प्रस्तुत किए? तो अमेरिका के शिकागो शहर में। अलीगढ़ आंदोलन से कौन जुड़े थे? तो हो जाएंगे सर सैयद अहमद खान। एक क्वेश्चन पहले भी हम बोल चुके हैं, नारायण गुरु किस क्षेत्र में सक्रिय थे? तो सामाजिक एवं धार्मिक सुधार में। अब चलते हैं भूगोल के प्रश्नों को ले लेते हैं। तांबा किस तरह का खनिज है? तांबा एक धात्विक और अलोह खनिज है। झारखंड में लौह अयस्क कहाँ पाया जाता है? तो झारखंड में लौह अयस्क नोआमुंडी में पाया जाता है। बढ़ते हैं आगे। झारखंड में अभ्रक का उत्पादन मुख्य रूप से कहाँ होता है? तो ये हो जाएगा कोडरमा, गिरिडीह और हजारीबाग में। और धात्विक खनिज के उदाहरण तो अभ्रक, चूना पत्थर, कोयला। झारखंड में बॉक्साइट का उत्पादन मुख्य रूप से कहाँ होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोहरदगा और गुमला में होता है। झारखंड में तांबा उत्पादन का मुख्य रूप से कहाँ होता है? तो ये होता है घाटशिला में। झरिया किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो झरिया जो है कोयला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। किसे उद्योग की जननी कहा जाता है? तो कोयला को उद्योग की जननी कहा जाता है। अगला प्रश्न लेते हैं, झारखंड में तांबा का उत्पादन मुख्य रूप से कहाँ होता है? तो ये हो जाएगा घाटशिला में। चलिए बता चुके हैं, अब आगे बढ़ते हैं। कोयला किस तरह के ईंधन का उदाहरण है? तो कोयला जो है जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है। काला सोना कहते हैं पेट्रोलियम और इससे बने उत्पाद को। कोयला, ज्वारीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा एवं सौर ऊर्जा में से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत नहीं है? तो ये इसका हो जाएगा कोयला। ज्वारीय ऊर्जा ऊर्जा का कौन सा स्रोत है? तो गैर परंपरागत। कौन सा ऊर्जा स्रोत प्रदूषण नहीं करता है? तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत। मनीकरण किस ऊर्जा के लिए जाना जाता है? तो भूतापीय ऊर्जा के लिए। जैविक सामग्री, गोबर, रसोई अपशिष्ट आदि के विघटन से कौन सा गैस उत्पादन होता है? तो इसका हो जाएगा बायोगैस। जिन क्रियाओं से मनुष्य को आय होती है उन्हें कैसी क्रिया करते हैं? तो उसको बोलते हैं आर्थिक क्रिया। प्राथमिक क्रियाओं के उदाहरण कौन कौन से हैं? कृषि, खनन और पशुपालन। कृषि कैसी क्रिया है? प्राथमिक क्रिया। उद्योग कैसी क्रिया है? द्वितीयक क्रिया। बैंकिंग, यातायात, संचार, व्यापार आदि कैसी क्रिया के उदाहरण है? तो ये हो जाएगा तृतीयक क्रिया। चाय, कॉफी, रबड़ किस प्रकार की फसलें हैं? तो इसको बोलते हैं रोपण फसलें। चलते हैं आगे। स्थानांतरित कृषि को उत्तर पूर्वी भारत में कौन सी खेती कहते हैं? झूम खेती। चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश तो चीन होगा। विश्व की प्रमुख दो खाद्य फसलें कौन सी है? चावल और गेहूं।
नेक्स्ट प्रश्न है, उद्योग कैसी क्रिया है? तो उद्योग जो है द्वितीय क्रिया में आता है। बैंकिंग, यातायात, संचार, व्यापार आदि कैसी क्रिया के उदाहरण है? तो ये हो जाएगा तृतीयक क्रिया के। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चाय, कॉफ़ी, रबड़ किस प्रकार की कृषि फसलें हैं? रोपण कृषि। तो आप एग्जाम देने से पहले ज़रूर इसको याद कर लें। स्थानांतरित कृषि को उत्तर पूर्वी भारत में कौन सी खेती कहते हैं? तो ये हो जाएगा झूम खेती। तो ये बता चुके हैं, तो बढ़ते हैं आगे। विश्व का सबसे बड़े चावल उत्पादक देशों का सही क्रम हो जाएगा चीन, उसके बाद भारत आता है दो नंबर में, तीसरे पे जापान और चौथे पे श्रीलंका। कपास की खेती के लिए उपयुक्त यहाँ मिट्टी होता तो यहाँ पे महिला लिख दिया है, चलिए तो हो जाएगा काली मृदा। किस रेशेदार फसल को सफ़ेद सोना कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पटसन। दो प्रमुख पेय फसल कौन से हैं? चाय और कहवा। किस देश को विश्व का कॉफ़ी का कटोरा भी कहा जाता है? तो ये हो जाएगा ब्राजील को। भारत की कुल भूमि का कितना प्रतिशत कृषि योग्य है? तो यह है संतावन प्रतिशत। बढ़ते हैं आगे। जिस देश का मानव संसाधन अधिक विकसित हो उस देश को क्या कहेंगे? उसको बोलते हैं विकसित देश। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह जुलाई को। एशिया और यूरोप में विश्व की कुल जनसंख्या का लगभग कितने प्रतिशत लोग रहते हैं? तो ये हो जाएगा पचहत्तर प्रतिशत। विश्व का औसत जनसंख्या घनत्व कितना है? चौदह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। भारत का जनसंख्या घनत्व की बात करेंगे तो ये है तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इसी तरह से आगे चलते हैं। भारत में कितने वर्षों के अंतराल पर जनगणना होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा दस वर्षों के अंतराल पर। भारत में कौन सा ऐसा राज्य है जहां जनसंख्या कम हुई है? तो हो जाएगा नागालैंड। विश्व के सर्वाधिक घने बसावट वाले महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप। जनसंख्या परिवर्तन की तीन प्रमुख प्रतिक्रियाएं कौन कौन सी है? तो जनसंख्या परिवर्तन के प्रमुख तीन प्रतिक्रियाएं हैं जन्म, मृत्यु और प्रवास। विश्व की जनसंख्या का कितना भाग एशिया और अफ्रीका में रहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा विश्व की जनसंख्या का तीन चौथाई भाग एशिया और अफ्रीका में रहते हैं। अगला प्रश्न है, जन सुविधाओं की उपलब्धता की जिम्मेवारी किसकी होना चाहिए? तो ये हो जाएगा सरकार की। शहरों में किस प्रकार पेयजल की आपूर्ति की जाती है? तो पाइपलाइन और टैंकरों से। स्वच्छ भारत अभियान भारत सरकार द्वारा कब प्रारंभ किया? तो ये किया गया था दो अक्टूबर 2014 में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद।
Jharkhand सरकार ने 15 अप्रैल 2016 को भीमराव अंबेडकर आवास योजना शुभारंभ किन के लिए किया था? तो ये क्या था? विधवाओं के लिए। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किससे का संबंध किससे है? तो यह निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने से। सरकार द्वारा नागरिकों को कौन सा जन सुविधा उपलब्ध कराई जाती है? शिक्षा, पेयजल, स्वच्छता की सुविधा, आजीविका के अवसर। किस प्रकार की परियोजना एक से एक साथ कई लाभ मिलते हैं? तो ये हो जाएगा बहुउद्देशीय परियोजना। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव कैसा प्राणी है? तो ये हो जाएगा मानव एक सामाजिक प्राणी। व्यक्ति और समाज में कैसा संबंध है? व्यक्ति और समाज में अन्योन्याश्रय संबंध। बाल विवाह क्या है? चलिए लॉन्ग क्वेश्चन है, फिर भी देख लीजिए। बाल विवाह एक सामाजिक कुरीति का नाम है। युवाओं में प्रचलित एक गंभीर स्वास्थ्य एवं सामाजिक समस्या बताएं, तो ये हो जाएगा नशाखोरी। एकाग्रता, स्मरण शक्ति एवं स्वयं स्वयं नियंत्रण में कमी किसके कारण होती है? स्वनियंत्रण में कमी किसके कारण होती है? तो ये हो जाएगा नशाखोरी के कारण। भारत में लड़कियों के लिए विवाह योग्य उम्र कानून द्वारा कितने वर्ष निर्धारित है? तो अब कर दिया गया है इक्कीस वर्ष। कानून लड़कों के विवाह की आयु निर्धारित किया, यह भी हो जाएगा इक्कीस वर्ष। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 24 के अनुसार किस उम्र में बच्चों से बाल विवाह कराना दंडनीय अपराध है? तो ये हो जाएगा चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों का। बाल श्रम अधिनियम कब बनाया गया? तो ये क्या था? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। एक संगठित अपराध का नाम बताएं, मानव तस्करी। अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस मनाया जाता है 26 जून को।